अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। This is me Arooj और आज मैं आपके साथ जो है शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बहुत बड़ी वाली प्रॉब्लम जो कि बहुत सारे लोगों को जो ना वो बेयर कर रहे होते हैं, जो कि है एक्नी और ओपन पोर्स। सबसे मेन प्रॉब्लम ओपन पोर्स। आपकी स्किन जो है वो टेक्सचर्ड हो जाती है with the passage of time. जैसे जैसे आप थर्टी प्लस होते जाते हैं तो आपकी स्किन को तरह तरह की जो है वो प्रॉब्लम्स का सामना होता है। तो आज हम जो है वो आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करने जा रहे हैं, कुछ प्रोडक्ट्स ऐसी शेयर करने जा रहे हैं जो कि आपके लिए बेनिफिशियल है। So let's start the video. बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है ये वीडियो, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हो सकता है कि इस प्रॉब्लम में से आपको कोई ना कोई रिलेट करती हो problem. So be with me, इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत अच्छी लगेगी वीडियो। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो don't forget to like and subscribe and press the bell icon ताकि मेरी जो नेक्स्ट जो भी अपडेट आए सबसे पहले आप तक पहुंचे। जैसे कि आप जानते हैं कि आ, सिर्फ थर्टी प्लस लोगों को ही नहीं ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। इवन कि जब आप अपनी एज सिक्सटीन पे पहुंचते हैं, स्वीट सिक्सटीन पे, तो बहुत सारी लड़कियों को जो है वो चेहरे के ऊपर जैसे ही वो जवान होना शुरू होती है, नई नई जवान होती है, तो उनके जो है वो एक्नी बनना शुरू हो जाती है। और ये सिलसिला ट्वेंटी ईयर्स तक चलता है, लाइक सिक्सटीन टू ट्वेंटी, ये फोर इयर्स बहुत मेन होते हैं। अगर आपको मतलब नए नए आप जवान हो रहे होते हैं और आपके जब स्किन के ऊपर पिंपल्स वगैरह बनते हैं तो वो आपको इरिटेट करते हैं कि ये क्यों बन रहे हैं। और बहुत सारी बच्चियां जो है वो उसको स्क्वीज़ भी करती हैं और स्क्वीज़ करने के बाद जो है वो जब वो पॉपअप होते हैं तो बाद में आ, मसला क्या होता है कि आपके जो है वो निशानात छोड़ जाते हैं। तो जब निशानात वो छोड़ जाएंगे तो सबसे पहले तो मेरा ये आपको मशवरा है कि don't touch it और इसको जो है वो ख़ुद ब खुद हील होने दिया करें, या फिर इसके लिए जो है वो कुछ ऐसी प्रोडक्ट जो ऑर्गेनिक हों वो यूज़ करें और घर पे आप रेमेडीज़ भी यूज़ कर सकते हैं और जो अच्छी प्रोडक्ट हैं आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो आज जो है वो इसी सिलसिले में बात होगी थर्टी प्लस वाले लोगों के लिए भी और सिक्सटीन वाले लोगों के लिए भी जो ये प्रॉब्लम के साथ टैकल कर रहे होते हैं। सो आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करती हूँ जी। तो सबसे पहले स्किन केयर स्टार्ट होती है आपके जो है वो फेस वॉश के साथ। acne prone skin हो उनके लिए एक्नी के लिए फेस वॉश होते हैं, जिनकी ड्राई स्किन हो उनके लिए ड्राई स्किन वाले फेस वॉश होते हैं। That's all up to you. मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो मैं हमेशा से वो चीज़ें यूज़ करती हूँ जो कि स्किन को मॉइस्चराइज़ अच्छा करें और आपकी स्किन जो है वो तरोताज़ा रहे और उसको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑयलीनेस की भी ज़रूरत होती है, मॉइस्चराइजिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो first of all I am going to use, I am not going to use, but मैं क्या यूज़ करती हूँ, मैं ये वाला फेस वॉश यूज़ करती हूँ जो कि फॉर ड्राई स्किन है और ये बहुत ज़बरदस्त है, बहुत अच्छे आपको जो ना आपकी स्किन को लाइटन भी करता है, आप ब्राइटन करता है। This is from Clue Lady products, so you can purchase it, इनकी वेबसाइट से आप परचेज़ कर सकते हैं। और uh, मैंने और क्योंकि ऑलरेडी फेस वॉश किया हुआ है, so I don't need it right now. और इसके बाद क्या स्टेप है अपनी स्किन को टोन करने का, ये वो स्टेप है कि बहुत लाजमी है, चाहे वो ड्राई स्किन हो चाहे वो acne prone skin हो, आपने अपने फेस को टोन लाजमी करना है। उसकी जो uh, पहले तो आपने क्लिनजिंग कर ली, क्लिनजिंग आप मिल्क क्लिनजिंग भी कर सकते हैं और साथ में जो है वो आप जो है वो फेस वॉश यूज़ करने का मतलब यही होता है कि आपने इसको क्लिनज कर लिया, प्योरीफाई कर लिया अपनी स्किन को, इसके ऊपर कोई भी डर्ट नहीं है अभी इस वक्त, ठीक है। उसके बाद आप करते हैं अपनी स्किन को टोन। जब भी आपने ये आ, ये स्टेप करना है, सबसे पहले आपने स्किन केयर यानी आपने स्किन केयर स्टेप स्टार्ट किए तो पहला स्टेप जो आता है वो आता है toner. I have this rice water face toner, I am going to use this. अच्छा जी, कोई भी आप स्किन प्रोडक्ट यूज़ करें, फर्स्ट ऑफ ऑल आप उसको अच्छे से शेक कर लिया करें। शेक करने से ये होता है कि आ, उसका जो भी असर होता है वो अच्छे से जो है वो उसके अंदर आ जाता है। थोड़ा सा इसको शेक कर लीजिए। शेक करने के बाद आपने देन जो है वो अपने फेस के ऊपर इसको यूं टोन कर लेना है। ओके, सो टोन करने के बाद अभी जो है हम क्या करने जा रहे हैं, हम एक क्ले आपके साथ जो है वो शेयर करने जा रहे हैं जो स्किन का कोई किस्म का भी प्रॉब्लम हो, किसी किस्म का एक्नी हो, आपको जो है वो ओपन पोर्स का प्रॉब्लम हो, आ, आपकी स्किन सैगी हो चुकी हो, रिंकल्ड हो, अपनी स्किन को नौजवान तरोताज़ा और आ, आ, क्या कहते हैं स्कारलेस स्किन के लिए आपको जो क्ले यूज़ करनी है वो है उसका नाम magic Clay. जी, तो ये है जी magic Clay. ये बहुत बड़ा जार है, ह्यूज जार है और आप जो है वो इसको तकरीबन जो ना आपका ऑलमोस्ट वन ईयर इजीली चल सकता है। सो, अच्छा, जिनके अब acne prone skin है वो कैसे यूज़ करेंगे, वो लेंगे जी एप्पल साइडर विनेगर ब्रास का, उसके साथ इसको बनाएंगे और देन आप लगाएंगे। आपको मेरी स्किन के ऊपर थोड़ी सी शाइन नज़र आ रही होगी, that's all because I am sprayed and I use rice water, जिसके साथ ये इस तरह की मज़े की मेरी स्किन uh, जो है वो इस टाइम जो है वो बिल्कुल ड्राई uh, हो चुकी है, बट ये जो शाइन आ रही है ये आपको राइस वाटर की वजह से दिखाई दे रही है। बहुत ज़बरदस्त है। ओके, सो uh, ये हम यूज़ करेंगे। मैंने एक बाउल ले लिया, ठीक है। बाउल के अंदर मैं थोड़ी सी क्वांटिटी जो है वो इसके अंदर इसकी डालूंगी, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं। Like I am just going to use it on my just face. So मैं इसके अंदर थोड़ा सा ये इतना सा मैंने ले लिया, ठीक है, इतना सा मैंने ले लिया और इसके अंदर मैं थोड़ा सा अब डालूंगी पानी, ठीक है। पानी आपने उतना डालना है जितना जो है वो आपका थिन सा पेस्ट बन जाए। इस magic Clay के इतने फ़ायदे हैं, इवन के ये आप हेयर पे भी यूज़ कर सकते हैं, अपनी स्किन पे लगाएं। आ, इसको यूज़ करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है और अगर आप इसको उस तरीके से यूज़ करेंगी जैसे या करेंगे, it's not only for womens, girls, but also boys and man can also use this, ठीक है। इस तरह से देखें थिन सा पेस्ट बन गया है, ठीक है ना। ओके, सो आप इसको जो है वो 20 मिनट्स तक जो है वो अपने फेस के ऊपर लगा के रखेंगे। जो इसको यूज़ करता है फर्स्ट टाइम थोड़ी सी जो है वो रेडनेस फेस के ऊपर आ जाती है, क्योंकि ये एक्टिव करता है आपकी स्किन को, रिजुविनेट करता है आपकी स्किन को। और जो आपका कोलेजन, आपकी जो ये स्किन है इसकी सेवन परत होती है, जो सेकंड परत होती है उसके अंदर कोलेजन होता है। जब कोलेजन जो है वो ख़त्म होना शुरू होता है किसी भी बिना पर, आपकी एजिंग के बिना पर या किसी भी बिना पर कम होना शुरू होता है, तो स्किन प्रॉब्लम्स हो जाती हैं स्टार्ट। तो आ, उसको दोबारा से रीबूस्ट करने के लिए, रिजुविनेट स्किन को करने के लिए ये वाला मास्क ज़बरदस्त है और आप इसको लगाएंगी फॉर ट्वेंटी मिनट्स और ट्वेंटी मिनट के बाद आप इसको वॉश ऑफ कर देंगे। और पहले मैं इसको अपने फेस के ऊपर अप्लाई करूँगी। हमेशा जब भी आप अपने फेस के ऊपर इसको अप्लाई करें तो अपवर्ड्स किया करें, कोई सा भी मास्क लें तो उसको हमेशा से अपवर्ड्स जो है वो अप्लाई करते हैं, लाइक दिस।
आप जो है वो इसको आ, थोड़ी मोटी लेयर भी लगा सकते हैं, that's all up to you, लेकिन वो थोड़ा सा बहुत लेट जो है वो ड्राई होगा। सो बाउल को अपने साथ साथ रखें ताकि आपके कपड़े जो हैं वो बर्बादी की तरफ ना जाएं। अच्छा, जब मैं ये लगा लूँगी सारा, ठीक है ना, फिर मैं आती हूँ।